Hello and welcome to our YouTube channel Kidney Treatment in Ayurveda, presented by Karma Ayurveda, जहां हम आपको देते हैं किडनी से जुड़ी जरूरी जानकारियां। ऐसे ही आज हम आपको बताएंगे कि क्यों बनता है यूरिन में झाग और इसके क्या कारण हो सकते हैं। यूरिन में झाग नजर आना नॉर्मल लगता है, लेकिन कई बार ये सीरियस हेल्थ इशू भी हो सकता है। तो आइए जानते हैं क्यों बनता है यूरिन में झाग और इसके क्या कारण हो सकते हैं। वैसे तो यूरिन का कलर हल्का या गहरा पीला होता है, लेकिन जब आप डाइट में या किसी बीमारी या फिर कुछ दवाइयां लेते हैं तो इससे यूरिन में कई बार झाग भी देखने को मिलता है। इसके कई कारण हो सकते हैं। आपको बता दें, जब यूरिन में झाग नजर आता है तो उसे क्लाउडी यूरिन या झागदार यूरिन भी कहा जाता है। कॉमनली यूरिन में झाग दिखाई देना ब्लैडर के फुल होने का संकेत होता है। इस कंडीशन में यूरिन आपके ब्लैडर पर हमला करता है, लेकिन इसके पीछे और भी कई कारण हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं क्या होता है यूरिन में झाग दिखने का मतलब और ऐसा होने पर आपको क्या करना चाहिए। यूरिन में झाग दिखने के साथ ही नजर आते हैं ये लक्षण। यूरिन की स्पीड ज्यादा होने के कारण भी झाग नजर आता है, लेकिन अगर आपके यूरिन में झाग काफी ज्यादा नजर आने लगे और समय के साथ ये और भी बढ़ जाए तो सीरियस हेल्थ इशू भी हो सकता है। अगर आपको भी यूरिन में झाग नजर आता है तो इसके साथ कुछ और लक्षणों पर भी ध्यान देना काफी जरूरी है, जैसे हाथ, पैर, चेहरे और पेट में सूजन, ये किडनी डैमेज के संकेत हो सकते हैं। संकेत जैसे थकान, भूख कम लगना, मितली, उल्टी, सोने में दिक्कत, यूरिन कम बनना, क्लाउडी यूरिन और डार्क कलर का यूरिन, ये लक्षण आपको किसी गंभीर बीमारी के बारे में बता सकते हैं जिसे आप समय रहते ठीक कर सकते हैं। बहुत बार ऐसा होता है जब आप बहुत देर तक यूरिन को रोक कर रखते हैं और फिर अचानक से इसे पास करते हैं तो यूरिन foamy बन जाता है, लेकिन ये फोम कुछ ही देर में क्लियर हो जाता है। कई बार झाग का बनना यूरिन में प्रोटीन की अधिक मात्रा की ओर इशारा करता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि यूरिन में मौजूद प्रोटीन हवा के संपर्क में आने से भी झाग बनता है। यूरिन में झाग बनने के और भी कई कारण हो सकते हैं, जैसे जब कोई डिहाइड्रेटेड होता है तो उसके यूरिन का कलर काफी डार्क और गाढ़ा नजर आता है। ऐसा पानी का सेवन काफी कम मात्रा में करने का कारण होता है। पानी का सेवन कम करने से प्रोटीन यूरिन में डाइल्यूट नहीं हो पाता। प्रोटीन में कई ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जिससे यूरिन पास करते समय उसमें झाग बन जाता है। अगर हाइड्रेटेड रहने के बाद भी किसी व्यक्ति के यूरिन में झाग नजर आता है तो ये किडनी डिजीज का एक लक्षण हो सकता है। किडनी का मुख्य काम ब्लड में मौजूद प्रोटीन को फिल्टर करना होता है, क्योंकि प्रोटीन हमारी बॉडी में फ्लूइड को बैलेंस करने में अहम भूमिका निभाता है। किडनी डैमेज होने पर या किडनी संबंधी कोई बीमारी होने पर यह प्रोटीन किडनी से लीक होकर यूरिन में मिल जाता है।
एल्बुमिन एक तरह का protein होता है जो हमारे खून में मौजूद होता है। जब आपकी किडनी पूरी तरह से सही से काम करती है तो ये protein की बड़ी मात्रा को यूरिन में नहीं जाने देती, लेकिन जब आपकी किडनी में किसी तरह की कोई खराबी आती है तो ये protein को डाइजेस्ट नहीं कर पाती और protein यूरिन से निकलने लगता है। इसलिए अगर किसी व्यक्ति के यूरिन में लगातार झाग नजर आ रहा है तो ये proteinuria की ओर इशारा करता है, जो कि किडनी डिजीज का एक शुरुआती लक्षण है। आपको बता दें कि हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि यूरिन में झाग आने पर आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।